Hello and welcome to section. हमने लास्ट क्लास में matter टॉपिक स्टार्ट किया था। आज हम matter टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं। हमने matter के प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ा था, ब्राउनियन मोशन के बारे में पढ़ा था और स्टेट्स ऑफ matter के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने solids टॉपिक जो है वो कवर किया था। तो आज हम टॉपिक्स इसमें liquids एंड gases टॉपिक्स जो है वो कंटिन्यू करेंगे, साथ ही हम कंप्रेशन और डिफ्यूजन के बारे में भी पढ़ेंगे। तो let's begin with the class. हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था solids के बारे में कि solids जो होते हैं वो रिजिड फॉर्म ऑफ matter होते हैं। रिजिड मीन्स कि जो अपनी शेप इजीली चेंज नहीं कर सकता। liquids क्या है? liquids है fluid form of matter. Fluid means जो इजीली फ्लो कर सकते हैं, ठीक है, वो इजीली बह सकते हैं। फ्लो मीन्स कि वो बह सकते हैं इजीली। और liquids को हमेशा रखने के लिए, उनको कंटेन करने के लिए हमेशा एक वेसल या कंटेनर की नीड होती है। अगर हम इसको ओपन ही रख देंगे तो वो फ्लो हो जाएंगे या वो इवेपोरेट हो जाएंगे, ठीक है। जैसे अब ये फ़ोन है, फ़ोन को हम कहीं पे भी प्लेस कर सकते हैं, सॉलिड है कहीं पे भी प्लेस कर सकते हैं। लेकिन अगर पानी है, हमने पानी को कहीं कैरी करना है तो हम उसको आप एज it is कहीं पॉकेट में या हैंड्स में कैरी नहीं कर सकते, हमें उसको एक बॉटल में कैरी करना पड़ता है। मीन्स कि लिक्विड को स्टोर करने के लिए हमेशा एक कंटेनर की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। और हमने पढ़ा था कि solids में जो इंटरमोलिकुलर स्पेसेस होती है वो बहुत कम होती है। इन केस ऑफ liquids कम होती है, लेकिन सॉलिड से थोड़ी सी ज़्यादा होती है अगर हम सॉलिड से कंपेयर करें, ठीक है। जैसे हमने पढ़ा था लास्ट टाइम कि जैसे ये solids के मॉलिक्यूल्स हैं, इनमें इंटरमोलिकुलर स्पेसेस बहुत कम होती है as compare to liquid solids. Liquids में इंटरमोलिकुलर स्पेस आप जैसे देख सकते हैं यहाँ पिक्चर में थोड़ी सी ज़्यादा होती है, दो एटम्स के बीच में इंटरमोलिकुलर स्पेस थोड़ी सी ज़्यादा होती है, ठीक है। और स्पेस ज़्यादा होने की वजह से इनमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो भी स्लाइटली कम होती है, इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं होती है जो इनको एक फिक्स पोजीशन में होल्ड करके रख सके। तभी जो liquids हैं वो इजीली फ्लो कर सकते हैं एज कम्पेयर टू solids. इनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो होती है वो थोड़ी सी होती है, लेकिन इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं होती है, ठीक है। अब जो liquids में जो पार्टिकल्स हैं they move from one position to another within the liquid. इसका क्या मतलब है? ये लाइन है, इसका मतलब ये है, देखो जैसे अब ये वेसल है एक, ठीक है, इसके अंदर ये लिक्विड है, पानी है, और इनके अंदर जो ये पार्टिकल्स हैं, ठीक है, तो जितना ये लिक्विड है, ये जो पार्टिकल्स है इसी के अंदर थ्रू आउट the vessel इसी के अंदर ही मूव करते रहेंगे, ये बाहर नहीं जाते हैं, ये विद इन the जो लिक्विड है इसी के अंदर ही ये मूव करते रहेंगे, ये कभी बाहर फ्लो नहीं करेंगे अनटिल अनलेस हम वेसल को थोड़ा सा टिल्ट कर दें या टेढ़ा कर दें, ठीक है। और इसमें जो particles have more kinetic energy. Kinetic energy के बारे में हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था कि कोई भी जो बॉडी है मूवमेंट में होती है तो वो काइनेटिक एनर्जी पोजेस करती है, और इसमें जो काइनेटिक एनर्जी है वो थोड़ी सी सॉलिड से ज़्यादा होती है। ज़्यादा इसलिए होती है क्योंकि इंटरमोलिकुलर स्पेसेस में ज़्यादा होती है, तो पार्टिकल्स जो है उनको मूव करने के लिए स्पेस मिल जाती है, तो ये ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी जो है वो पोजेस करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट is जब भी ये पार्टिकल्स हैं ये मूव कर रहे होते हैं या वाइब्रेट कर रहे होते हैं, अगर हम इनको हीट करें, जैसे आप फिगर में देख सकते हैं, अगर हम इनको हीट करें, ठीक है, तो ये वाइब्रेशन जो है ये फास्टर हो जाती है इनकी। जैसे जैसे पार्टिकल्स जो हैं वो हीट अप होंगे तो इनकी जो मूवमेंट है, पार्टिकल्स में जो हीट की मूवमेंट है वो भी स्पीड से इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगी। तो मीन्स कि जो if liquids are heated the particle begins to move faster, तेज होने लग जाते हैं, ठीक है। अब हम liquids की प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ लेते हैं कि liquids की क्या क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ठीक है। सबसे पहले प्रॉपर्टी है कि जो liquids हैं उनकी फिक्स्ड वॉल्यूम होती है बट उनकी कोई भी फिक्स्ड शेप नहीं होती है, ठीक है। They have fixed volume but they do not have fixed shape. Fixed volume से मतलब है कि मान लो कि मेरे पास एक कंटेनर है, मैंने इसमें 1 लीटर पानी लिया, ठीक है। अब इस 1 लीटर पानी को मैं कोई भी बड़े वेसल में अगर मैंने पुट कर दिया, ठीक है, तो ये मुझे 1 लीटर ही शो करेगा। ये नहीं है कि मुझे हाफ लीटर या 2 लीटर शो करेगा, नहीं, 1 लीटर ही शो करेगा। हम किसी भी वेसल में इसको अगर पुट कर दें तो it means कि इसकी जो वॉल्यूम है वो फिक्स्ड रहती है, लेकिन इनकी कोई भी फिक्स्ड शेप नहीं है। अगर मैंने इस 1 लीटर पानी को इस कर्व वेसल में डाल दिया तो ये इस वेसल की शेप ले लेगा, ठीक है। मीन्स कि इसकी कोई भी फिक्स्ड शेप नहीं होती है। हम जिस वेसल में या जिस कंटेनर में इसको स्टोर करेंगे वो उसी वेसल या उसी कंटेनर की शेप ले लेगा, ठीक है। इसमें नेक्स्ट है कि liquids को हम इजीली कंप्रेस नहीं कर सकते। कंप्रेस मीन्स कि हम उस पर अगर जोर लगाएं, उसको पुश करें और उसको एक छोटे चीज़ में या एक छोटे वॉल्यूम में हम उसको चेंज कर सकें, ऐसा नहीं कर सकते हम liquids के साथ, ठीक है। नेक्स्ट is कि वो डेंस होते हैं but less dense than solid. Solid ज़्यादा डेंस होते हैं क्योंकि उसमें इंटरमोलिकुलर स्पेसेस बहुत कम होती है, तो ज़्यादा पार्टिकल्स उसमें स्टोर हो सकते हैं। liquids में क्या होता है कि liquids में ज़्यादा इंटरमोलिकुलर स्पेस होती है तो उसमें पार्टिकल्स जो हैं वो ईजिली मूव कर सकते हैं, तो इसलिए जो liquids हैं वो generally less dense than solids होते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट इसमें भी वही प्रॉपर्टी है कि जो liquids है they do not fill their container completely, अपने कंटेनर को कम्प्लीटली फिल नहीं करते हैं। जैसे मान लो कि ये कंटेनर है, इसमें मैंने पानी डाल दिया है पूरे ब्रिम तक, ब्रिम यानी कि पूरे इसको ऊपर तक मैंने भर दिया है, हमें लगेगा ये कंटेनर फिल हो गया, नहीं, फिर भी इसके अंदर कुछ ना कुछ एयर पार्टिकल्स जो होते हैं वो ज़रूर होते हैं। तो मीन्स कि liquids भी जो हैं अपने कंटेनर को कम्प्लीटली फिल नहीं करते हैं। और जो liquids हैं ये basically fluid form of matter है, तो मीन्स ये ईजिली फ्लो करते हैं। जैसे आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, यहाँ से पानी बह रहा है, मीन्स ये पानी यहाँ से फ्लो कर रहा है, किसी भी डायरेक्शन में ये फ्लो कर सकते हैं। जैसे ये कोई स्ट्रेट जा रहा है, कोई इधर को जा रहा है, मीन्स कि कोई भी डायरेक्शन पानी में किसी भी डायरेक्शन में जो liquids हैं वो मूव कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हम gases के बारे में पढ़ते हैं। Gases भी एक फ्लूइड फॉर्म ऑफ matter है। ठीक है, liquids के बाद gases एक फ्लूइड फॉर्म ऑफ matter है। फ्लूइड मीन्स कि ये भी इजीली फ्लो करता रहता है gases. ठीक है, तो इसके जो पार्टिकल्स हैं, जैसे अब ये gas है, इसके जो पार्टिकल्स हैं इनके अंदर बहुत ज़्यादा स्पेसेस होती है, इसके इंटरमोलिकुलर स्पेसेस बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से इनके अंदर जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो बहुत ही कम होती है, बहुत ही नेग्लिजिबल। नेग्लिजिबल मीन्स कि बिल्कुल नामात्र, बिल्कुल कि है ही नहीं है, उसके अंदर बहुत ही कम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वो gases में होती है, जिसकी वजह से वो किसी भी डायरेक्शन में मूव कर देते हैं। They are free to move in any direction. जैसे अब यहाँ पे देख सकते हैं, ये एक फ्रेग्रेंस कैंडल है, इसके अंदर से जो ये gases निकल रही हैं, सेंटिक gases जो निकल रही हैं, ये किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं, because इनके अंदर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इतनी ज़्यादा कम होती है कि जो पार्टिकल्स हैं वो एक दूसरे को बाइंड करके नहीं रख पाते हैं, वो फ्री हो जाते हैं। They are free to move in any direction. ठीक है, अब देखो, अब ये मूव करने किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं, तो जितनी ज़्यादा जल्दी ये मूव करेंगे उतनी ज़्यादा इसमें काइनेटिक एनर्जी होती है। ठीक है, काइनेटिक एनर्जी वही कि जो भी पार्टिकल्स मोशन में होते हैं काइनेटिक एनर्जी पोजेस करते हैं, तो इसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ही कम होती है, तो इसलिए इसमें सबसे ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी पोजेस करता है जो है gases. ठीक है, अब हम gases की प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ लेते हैं कि gases की क्या क्या प्रॉपर्टी होती है। सबसे पहले इनकी कोई फिक्स्ड शेप नहीं होती, कोई भी फिक्स्ड वॉल्यूम नहीं होती है। ठीक है, कोई फिक्स्ड शेप और कोई फिक्स्ड वॉल्यूम नहीं होती है, किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं। जैसे एयर है, ठीक है, एयर किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकती है, हर डायरेक्शन में चारों तरफ है एयर हमारे, तो इसकी कोई भी फिक्स्ड शेप, कोई भी फिक्स्ड वॉल्यूम नहीं होती है। ठीक है, और gases को हम इजीली कंप्रेस कर सकते हैं। कंप्रेशन के बारे में हम आगे थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, अभी आप इसमें सिर्फ प्रॉपर्टी देख लीजिए कि gases को हम इजीली कंप्रेस कर सकते हैं। कि अगर मान लो कि ये वेसल है, वेसल में आप देख सकते हैं ये gases के पार्टिकल्स हैं। ठीक है, ये थोड़े दूर दूर हैं, जैसे हमने इसमें थोड़ा फोर्स लगाया, इसको पुश किया, तो इसके जो पार्टिकल्स हैं they come together, ये क्लोज हो जाते हैं, इनके जो इंटरमोलिकुलर स्पेसेस है वो कम हो जाती है। तो इस प्रोसेस या इस फॉर्म को बोलते हैं कंप्रेशन।
आगे है कि gases fill their container completely. Gases जो है कंटेनर को कम्प्लीटली फिल कर देते हैं। जिस कंटेनर में हम gases स्टोर करके रखते हैं, कंप्रेस फॉर्म में रखते हैं, तो वो कंटेनर को पूरा कम्प्लीटली फिल कर देता है, उसमें कोई भी एयर स्पेस या एयर मॉलिक्यूल्स नहीं होते हैं। नेक्स्ट है इसमें कि gases फ्लो इजीली। अभी हमने पीछे भी पढ़ा था कि gases जो है चारों डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं या किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं, because उनके अंदर जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो बहुत ही कम होती है। जो पार्टिकल्स जो हैं वो एक दूसरे को बाइंड करके नहीं रख पाते हैं, तो वो ईजिली फ्लो करते रहते हैं। अभी हमने पढ़ा कि जो liquids एंड solids होते हैं हम उसको ईजिली कंप्रेस नहीं कर सकते हैं, लेकिन हम gases को ईजिली कंप्रेस कर सकते हैं। तो बेसिकली कंप्रेशन होता क्या है? कंप्रेशन का मतलब है कि जब हम gases को प्रेशर अप्लाई करके फोर्सफुली हम उसके ऊपर जोर लगा के हम उसको एक छोटी वॉल्यूम में जब चेंज कर देते हैं, बहुत बड़े वॉल्यूम से हम उसको छोटी वॉल्यूम में जब चेंज कर देते हैं, that is compression. अब जैसे आप इस फिगर में देख सकते हैं, ठीक है, ये एक gas का चेम्बर है, ठीक है, यहाँ पे ये पिस्टन से हमने इसको फोर्स किया, प्रेशर लगाया इसके ऊपर, तो इसके जो ये देखो अब ये जो पार्टिकल्स इतने फ्रीली मूव कर रहे थे ये छोटी सी वॉल्यूम में चेंज हो गए, तो इस चीज को बोलते हैं कंप्रेशन। ठीक है, क्लियर है। अब जो gases है इनकी बहुत हाई कंप्रेसिबिलिटी वैल्यू होती है, तो हम इसको एक मेटल सिलेंडर्स में इजीली कंप्रेस करके ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। तो जिसका एग्जांपल है एलपीजी सिलेंडर्स जो हो गया, जो gas घर में gases आती है ये एलपीजी सिलेंडर्स होते हैं, इसमें जो gas होती है इसको बहुत ज़्यादा कंप्रेस्ड फॉर्म में फिल किया जाता है, स्टोर किया जाता है। जैसे हॉस्पिटल में ऑक्सीजन gas सिलेंडर्स होते हैं, ठीक है, उनमें भी जो ऑक्सीजन gas होती है उसको कंप्रेस्ड फॉर्म में ही रखा जाता है। सीएनजी gases जो फ्यूल फॉर्म में यूज होती है उसको भी कंप्रेस करके ही सिलेंडर्स में स्टोर किया जाता है। ठीक है, क्लियर है? कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। ठीक है, ये सिलेंडर है, जस्ट एक क्लिप आर्ट है कि आपको शो करने के लिए जो सिलेंडर है इसमें जो gases है वो कंप्रेस्ड फॉर्म में फिल होती है। अभी हमने पढ़ा कि कंप्रेशन बेसिकली क्या था कि हम लार्ज वॉल्यूम ऑफ gases को हम प्रेशराइज करके उस पर प्रेशर लगा के हम उसको छोटी वॉल्यूम्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। Diffusion is opposite of compression. इसमें बेसिकली क्या होता है कि हम एक सब्सटेंस को दूसरे सब्सटेंस में मिक्स आउट कर रहे हैं या उसको उसमें स्प्रेड कर रहे हैं with the help of its motion of particles. कि हमने पीछे पढ़ा था कि जो पार्टिकल्स हैं हमेशा मोशन में रहते हैं, मीन्स कि they keep moving, तो उसी मोशन की हेल्प से डिफ्यूजन क्रिएट होता है। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख लीजिए, जैसे ये एक वेसल है, इसमें ये पानी है, इसमें कुछ हमने फ्यू ड्रॉप्स ऑफ लेमन डाल दिए, ठीक है, फ्यू ड्रॉप्स ऑफ लेमन डाल दिए। तो अब हमने पढ़ा था कि जो पार्टिकल्स होते हैं हमेशा मोशन में होते हैं, मीन्स they keep moving. तो जैसे लेमन ड्रॉप्स डाला वो भी मोशन में होंगे, तो ये दोनों जब मोशन एक दूसरे में डिफ्यूज़ होते हैं तो उससे क्या होता है कि जो जितने भी पार्टिकल्स हैं ये पूरे वेसल में स्प्रेड आउट हो जाते हैं या डिफ्यूज़ हो जाते हैं। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं डिफ्यूजन। जब एक पार्टिकल्स के जो एक सब्सटेंस दूसरे सब्सटेंस में प्रॉपरली इवनली स्प्रेड आउट हो जाता है तो उस प्रोसेस को बोलते हैं डिफ्यूजन। और इस डिफ्यूजन की रेट को हम इंक्रीज कर सकते हैं, कैसे? By increasing the temperature. ठीक है, अगर हमने इस सब्सटेंस का टेम्परेचर को हम इंक्रीज कर दें, इसको हीट अप कर दें, तो इसके अंदर का जो डिफ्यूजन रेट है वो और ज़्यादा स्पीड अप हो जाएगा। ठीक है, इसमें और एग्जांपल देख लेते हैं। जैसे अगर हमने पानी में शुगर डिज़ोल्व करनी है, नॉर्मली करें अगर हाथ से तो उसमें टाइम लगता है, अगर हम पानी को थोड़ा सा हीट अप कर लें तो शुगर जो है वो ईजिली मेल्ट हो जाती है। ठीक है, तो मीन्स कि उसके अंदर का जो डिफ्यूजन प्रोसेस है वो इंक्रीज हो जाता है। तो हम किसी भी डिफ्यूजन का रेट इंक्रीज कर सकते हैं by increasing the temperature of the substance. ठीक है, और जो डिफ्यूजन की प्रॉपर्टी है ये बेस्ड होती है मोशन ऑफ पार्टिकल्स। ठीक है, कि पार्टिकल्स हमेशा एक मोशन में रहते हैं, हम कॉन्स्टेंटली मूव करते रहते हैं, उसी पे बेस्ड है डिफ्यूजन। अगर पार्टिकल्स मोशन में नहीं होंगे तो डिफ्यूजन भी क्रिएट नहीं होगी अपने आप। ठीक है, अब डिफ्यूजन जो है ये तीनों solids, liquids एंड gases में अकर होती है, जिसके बारे में हम आगे देखते हैं अभी। अब हम देखते हैं कि जो डिफ्यूजन है वो solids, लिक्विड एंड gases में किस रेट से होती है। ठीक है, सबसे पहले हम gases में देखते हैं कि gases में डिफ्यूजन जो है बहुत ही ज़्यादा फास्ट होती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो gases है उसमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है पार्टिकल्स के बीच में बहुत ही कम होती है। जो पार्टिकल्स हैं वो बहुत ही फ्री होते हैं, they are very free to move in all directions. तो उसमें gases में जो डिफ्यूजन है वो बहुत ही फास्ट होती है। ठीक है, gases जो है वो क्विकली बहुत हर डायरेक्शन में स्प्रेड आउट हो जाती है। ठीक है, तो इसका एग्जांपल है, अगर हम कोई भी स्प्रे कर रहे हैं, कोई भी परफ्यूम स्प्रे कर रहे हैं, तो जो उसकी फ्रेगनेंस है वो पूरे रूम में या पूरे घर में स्प्रेड आउट हो जाती है। ठीक है, कैसे हो जाती है? क्योंकि वो gases में डिफ्यूजन बहुत ही फास्ट होता है। अगर मान लो कि घर पे कुछ भी खाना बन रहा है, हमें दूसरे रूम से या थोड़ी डिस्टेंस से ही पता चल जाता है कि क्या बन रहा है, क्योंकि उसकी जो फ्रेगनेंस है वो बहुत ईजिली gases में या एयर में डिफ्यूज़ हो जाती है। ठीक है, कुकिंग gas अगर लीक हो रही है वो भी हमें दूर से पता चल जाता है, क्योंकि उसकी जो स्मेल होती है वो बहुत ही जल्दी ईजिली डिफ्यूज़ हो जाती है एयर में। तो हमें बहुत डिस्टेंस से भी पता चल जाता है कि कुकिंग gas वो है लीक हो रही है। तो it means कि gases में डिफ्यूजन जो है सबसे ज़्यादा फास्ट होती है। ठीक है, नेक्स्ट हम करते हैं liquids में।
liquids में डिफ्यूजन होती है लेकिन स्लोअर देन gases. Gases में बहुत फास्ट होती है, उससे स्लो जो है वो liquids में होती है, ठीक है, क्योंकि जो liquids के पार्टिकल्स हैं उसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन थोड़ी सी ज़्यादा होती है एज कम्पेयर टू gases. उसके जो पार्टिकल्स हैं थोड़े से क्लोजली पैक्ड होते हैं, तो उनको ज़्यादा स्पेस नहीं मिलती है मूव करने के लिए, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हमने लेमन वाटर बनाना है, अगर हम उसमें शुगर डिजोल्व कर रहे हैं तो उसको थोड़ा सा टाइम लगता है मूव करने में, ठीक है। liquids में थोड़ा सा टाइम लगता है gases को या उसको सब्सटेंस को डिफ्यूज़ होने के लिए, ठीक है। अब solids में जो है, solids में तो इंटरमोलिकुलर स्पेसेस बहुत ही कम होती है, तो उसको मूव करने की जगह नहीं मिलती है, तो डिफ्यूजन जो solids में वो बहुत ही स्लो प्रोसेस है, बहुत ही ज़्यादा टाइम लगता है solids को डिफ्यूज़ होने में। क्लियर है? आज का हमारा टॉपिक यहीं तक था। रिव्यू क्वेश्चन करने से पहले आप प्लीज़ हमारे वेबसाइट पे ज़रूर एक बार विजिट कीजिए, वहाँ पे बहुत सारे एग्जाम से रिलेटेड MCQ packages हैं जो आपको एग्जाम में बहुत हेल्प कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी एग्जाम से रिलेटेड कोई क्वेरी है, कोई सजेशन देना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में उसे ज़रूर शेयर कीजिए। एंड रिव्यू क्वेश्चन करते टाइम प्लीज़ क्वेश्चन के बाद एक बार अपनी वीडियो पॉज करके आंसर क्वेश्चन को खुद आंसर करने की कोशिश कीजिएगा, जिससे आपको पता चले कि आज की क्लास में आपको जो चैप्टर है वो कितना क्लियर हुआ है। तो let's begin with the review questions. तो सबसे पहला क्वेश्चन है, materials which can flow easily and requires a vessel to keep it are called. ऐसे मटेरियल्स जो इजीली फ्लो कर सकते हैं और उनको एक वेसल चाहिए होता है रखने के लिए, उनको क्या बोलते हैं? फ्लूइड्स, ठीक है। Fluids are the of that form of matter जो इजीली फ्लो कर सकते हैं। Next question is intermolecular spaces in gases. हमने पढ़ा था gases की प्रॉपर्टीज के बारे में कि जो उनके अंदर इंटरमोलिकुलर स्पेसेस है वो कैसे होते हैं, बहुत ही कम, मिनिमम, कांस्टेंट, जीरो या maximum. Answer is D, maximum. Intermolecular spaces जो होते हैं gases में बहुत ही ज़्यादा होते हैं। Next question is the phenomena by which smell of cooked food reaches us from considerable distance is due to. अगर कोई भी खाना बनाते हैं वो हमारे थोड़े डिस्टेंस से भी हमारे पास कैसे पहुंच जाते हैं, उस फिनोमेना को क्या बोलते हैं? कंप्रेशन, लिक्विडिटी, डिफ्यूजन या fluidity. That phenomena is called C, diffusion. Last question हमारा, the property by which gases can be stored in cylinders are called. जिससे हम सिलेंडर्स में जो gases है उसको स्टोर कर सकते हैं, उस प्रॉपर्टी को क्या कहते हैं? डिफ्यूजन, कंप्रेशन, matter या kinetic energy. Yes, the answer is B, compression. Thank you for watching.